पारस जी को मैं यही कहना चाहूँगा कि एनडीए के रह एनडीए के भीतर रहकर एनडीए का विरोध करना बंद करें।
हम्म।
कहते हैं कि अगर बुलाया जाएगा तो मैं प्रचार में भी जाऊंगा।
हम्म हम्म हम्म।
अरे बुलाया क्यों जाएगा, आप तो अभिभावक हैं। उसकी बजाय आप अपने पदाधिकारियों से तरह तरह की अफवाहें उड़वा रहे हैं। देखिए, इन सब चीज़ से कुछ होना जाना नहीं है। कई ऐसे फुटेज हम लोगों के पास आए हैं जो मीटिंग वगैरह करते और उनके बारे में दुष्प्रचार करते देखा गया है।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
हमारे कुछ बागी लोग हैं, उनसे भी उनका कुछ कनेक्शन चल रहा है।
अच्छा अच्छा। तो कितना डैमेज पशुपति पारस कुम जो है वो हाजीपुर में आप लोगों को करने जा रहे हैं?
नहीं, डैमेज कुछ नहीं होगा, डैमेज कुछ नहीं होगा, लेकिन मैं इस बात को स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि एनडीए में रहकर एनडीए का विरोध करना बंद करें।
हम्म हम्म। आप लोग मान रहे हैं कि ये हर सीट पर ऐसा ही कर रहे हैं कि केवल आपका जो हाजीपुर है वो स्पेशल है?
नहीं, अभी तो हाजीपुर चूंकि वो पूर्व सांसद, अभी सांसद हैं वर्तमान में और उनका टिकट कटा है,
हम्म सांसद हैं बिल्कुल। कट गया। लोजपा के अन्य सीटों पर भी ये काम किया होगा जो हाजीपुर में चल रहा है।
पॉसिबल है, लेकिन अभी जो फुटेज हमारे पास आए हैं, हालिया फुटेज, ये तो स्पष्ट रूप से संकेत है इस बात के।
हम्म हम्म। क्या है फुटेज में, क्या है मतलब ये आप लोग कुल हम्म हम्म।
बिल्कुल प्रमाण है, प्रमाण है, ऐसे कई बयान भी उनके रिकॉर्ड किए गए हैं।
राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के जितने भी नेता अधिकारी हैं वो उसमें साफ दिखाई दे रहे हैं,
बिल्कुल बिल्कुल, उनके चेहरे भी स्पष्ट रूप से दिख रहे हैं, स्पष्ट रूप से दिख रहे हैं।
स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहे हैं। क्या पारस जी भी उसमें हैं? नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं राजमोहन तिवारी। देखिए, बिहार में चार चरणों का चुनाव संपन्न हो चुका है और अब पांचवें चरण की बारी है। 20 मई को पांच सीटों पर वोट डाले जाएंगे। प्रचार अब अपने आखिरी दौर में पहुंच चुका है। कल थम जाएगा शाम पाँच बजे, लेकिन उससे पहले हाजीपुर लोकसभा सीट को लेकर बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। ये वो हाजीपुर है जहां से अभी मौजूदा सांसद हैं पशुपति कुमार पारस, लेकिन इस बार एनडीए से उम्मीदवार हैं चिराग पासवान, जिनके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी उस क्षेत्र में जाकर वोट मांगा। लेकिन खबर यह है कि पशुपति कुमार पारस जहां एक तरफ एनडीए में होने को लेकर बयान देते हैं और चिराग पासवान के लिए वोट मांगने तक की बात करते हैं, लेकिन क्षेत्र से जो खबर है वो ठीक नहीं है। खबर ये है कि पशुपति कुमार पारस ने अपने तमाम करीबी लोगों को, क्षेत्र के नेताओं को चिराग पासवान के खिलाफ लगा दिया है। अब वोट से पहले जब इस प्रकार की खबर आए तो माहौल क्या होगा, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ लोजपा रामविलास के मुख्य प्रवक्ता राजेश भट्ट जी हैं। सबसे पहले तो ये बताइए, हाजीपुर में वोटिंग है दो दिन बाद और ये खबर निकलकर सामने आए, चौंकाने वाली है या मतलब बहुत ज़्यादा क्षेत्र को प्रभावित करने वाली है?
नहीं, देखिए, प्रभावित तो करने वाली नहीं है, लेकिन इस तरह की जो कृत्य किए जा रहे हैं, खासकर पशुपति कुमार पारस जी के इशारे पर, तो आदरणीय पशुपति कुमार पारस जी को मैं यही कहना चाहूँगा कि एनडीए के रह एनडीए के भीतर रहकर एनडीए का विरोध करना बंद करें।
हम्म हम्म। हम्म।
इसलिए कि भाई आप एक तरह कहते हैं कि अगर बुलाया जाएगा तो मैं प्रचार में भी जाऊंगा।
हम्म हम्म हम्म।
अरे बुलाया क्यों जाएगा? आप तो अभिभावक हैं।
हम्म।
अभिभावक को तो स्वयं चलकर बच्चों को आशीर्वाद देने की जरूरत है। आप तो गार्जियन, गार्जियन तो परिवार का मुखिया होता है और परिवार के हर काम में वो लीड करता है, तो लीड करना चाहिए था आपको।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसकी बजाय आप अपने पदाधिकारियों से तरह तरह की अफवाहें उड़वा रहे हैं। देखिए, इन सब चीज़ से कुछ होना जाना नहीं है।
मैं आप मान
चूँकि हाजीपुर की जनता इस बार मजबूती से खुद लड़ रही है चुनाव, इसलिए वो रिकॉर्ड टूटने जा रहा है जो Guinness book of world record में हमारे पार्टी के दिवंगत नेता का दर्ज है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
इस बार अवश्य देखिएगा, वो रिकॉर्ड हमारे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ही तोड़ेंगे।
हम्म।
और यह बात बहुत गंभीरता से कह रहा हूं कि रिकॉर्ड मतों से जीत होने जा रही है, इसलिए कि हाजीपुर का बच्चा बच्चा, युवा, माता, महिलाएं, बुजुर्ग, सब लोग इस बार जो है ना एक तरफ से मन बना लिया है।
हम्म। नहीं, आप लोग ये मान रहे हैं कि जो खबर निकल कर सामने आ रही है पशुपति पारस खेमे को लेकर वो सच है, वो झूठ नहीं है?
नहीं नहीं, उनके कई पदाधिकारियों का बयान भी आया है, कई ऐसे फुटेज हम लोगों के पास आए हैं जो मीटिंग वगैरह करते और उनके बारे में दुष्प्रचार करते देखा गया है।
हम्म। अच्छा। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
हमारे कुछ बागी लोग हैं, उनसे भी उनका कुछ कनेक्शन चल रहा है।
अच्छा अच्छा।
तो ये सब चीज़ें जो है, परिवार में रहकर, एनडीए एक परिवार है और परिवार में रहकर परिवार का विरोध करना, मैं समझता हूं कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी के उस लक्ष्य को कुंद करने की कवायद चल रही है जो उन्होंने दिया है 400 के पार का लक्ष्य।
हम्म। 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 हम्म।
तो 400 के पार के लक्ष्य के लिए हम लोग तो रात दिन एड़ी चोटी एक कर दिए हैं।
बिल्कुल।
और हमारे पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष देख रहे होंगे चिराग पासवान जी लगातार जो है जनसभा को संबोधित कर रहे हैं, एक एक दिन में दस दस जनसभा को संबोधित कर रहे हैं, अपने क्षेत्र में भी और एनडीए के तमाम प्रत्याशियों के भी पक्ष में जाके वोट मांग रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो हम लोग 400 के लक्ष्य के लिए एकजुट जो है होकर काम कर रहे हैं और एक तरफ पार्टी में रह, एनडीए में रहकर हमारे आदरणीय चाचा जी जो है केंद्रीय पशुपति पारस जी, तो ये इस तरह का विरोध करना मैं समझता हूं कि एनडीए का विरोध है और इससे उनको परहेज करने की जरूरत है।
हम्म। हम्म। नहीं, आप आप आ, के जो नेता हैं चिराग पासवान, रिश्ते में भतीजे हैं उनके, तो क्या एक मनाने की कोशिश, एक संबंध बनाने की कोशिश, रिश्ते को दोबारा जोड़ने की कोशिश आप लोगों की तरफ से नहीं की गई? ये आरोप आप लोगों पर भी लगते हैं।
नहीं नहीं, हम लोग तो लगातार उनको सम्मान देते हैं, लगातार।
हम्म हम्म।
देखिए चिराग जी जहां भी मिलते हैं पैर छू के आशीर्वाद लेते हैं।
बिल्कुल ठीक है।
तो चिराग जी का जो अपना अपने पिता से और अपनी माँ से जो संस्कार मिले हुए हैं, वो संस्कार तो स्पष्ट रूप से दिखता है, कई मौके कई मौकों पर दिखता है।
पारस जी तो कहते हैं झूठ बोलते हैं मंच से। चिराग पासवान पर आरोप लगा है कि झूठ बोलते हैं, कभी नामांकन में बुलाया ही नहीं और कहते हैं कि हमने बुलाया है।
जब सार्वजनिक मंच पर कोई पैर छू के आशीर्वाद ले तो उसके जो अपने तरीके हैं अभिवादन का, वो तो स्पष्ट रूप से दिख रहा है कि भारतीय संस्कृति में अपने बड़े जनों का आशीर्वाद किस रूप में लिया जाता है और उसी रूप में लगातार जो है चिराग जी लेते हैं, तो यह अपने आप में दर्शाता है कि वो अपने चाचा के प्रति क्या सम्मान रखते हैं।
हम्म। हम्म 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 हम्म। तो कितना डैमेज पशुपति पारस कुम जो है वो हाजीपुर में आप लोगों को करने जा रहे हैं?
नहीं, डैमेज कुछ नहीं होगा, डैमेज कुछ नहीं होगा, लेकिन मैं इस बात को स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि एनडीए में रहकर एनडीए का विरोध करना बंद करें।
हम्म हम्म। आप लोग मान रहे हैं कि ये हर सीट पर ऐसा ही कर रहे हैं कि केवल आपका जो हाजीपुर है वो स्पेशल है?
नहीं, अभी तो हाजीपुर चूंकि वो पूर्व सांसद, अभी सांसद हैं वर्तमान में और उनका टिकट कटा है, यह एनडीए का फैसला था, यह कोई हमारा व्यक्तिगत, हमारे पार्टी का निजी फैसला तो था नहीं।
हम्म सांसद हैं बिल्कुल। कट गया। हम्म हम्म। मतलब दिल के दिल में जो खुन्नस है वो हम्म हम्म
एनडीए ने जो फैसला लिया, एनडीए में रहकर उन्हें स्वीकार करने की आवश्यकता है।
हम्म हम्म
और एनडी देखिए, राजनीति एक दिन से खत्म नहीं हो जाता, और भी मौके आएंगे और राजनीति अभी लंबी है, तो इसलिए समर्थन देना चाहिए उन्हें, इस तरह की घिनौने कृत्य से उन्हें परहेज करना चाहिए।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, ये तो पारस जी एक हो गए, लेकिन एक और बड़ी खबर है कि आप लोगों के पार्टी के जो पूर्व नेता हैं, बहुत लोग कुशवाहा समाज के हैं, वो हाजीपुर में एक अलग माहौल बना दिए हैं कि कुशवाहा समाज चिराग पासवान को वोट नहीं करेगा।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। सब समाज का वोट आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान जी को मिल रहा है और इस बार मैं उसी बिना पे कह रहा हूं आपको कि इस बार जो है वो पुराना रिकॉर्ड टूटने जा रहा है, क्योंकि हाजीपुर की जनता लड़ रही है इस बार चुनाव, सिर्फ प्रतिनिधित्व कर रहे हैं चिराग पासवान जी, इसलिए बहुत गंभीरता से कहना जा रहा हूं कि पांच लाख के पार जाएगा, बिल्कुल जाएगा, बिल्कुल जाएगा।
हम्म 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 हम्म। कितना लाख? हम्म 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 हम्म। पाँच लाख के पार जाएगा जीत का मार्जिन। अच्छा, क्या आप लोगों की ये भी चिंता है कि पशुपति कुमार पारस ने लोजपा के अन्य सीटों पर भी ये काम किया होगा जो हाजीपुर में चल रहा है?
पॉसिबल है, लेकिन अभी जो फुटेज हमारे पास आए हैं, हालिया फुटेज, ये तो स्पष्ट रूप से संकेत है इस बात के, बिल्कुल प्रमाण है, प्रमाण है।
हम्म हम्म। क्या है फुटेज में, क्या है मतलब कि आप लोग मतलब कुल हम्म हम्म
ऐसे कई बयान भी उनके रिकॉर्ड किए गए हैं, जो उनके सांसद प्रतिनिधि हैं उन्होंने भी एक विपरीत जो है बयान दिया है जो हमारे पास मौजूद है।
हम्म। मतलब पार्टी के जितने भी राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के जितने भी नेता अधिकारी हैं वो उसमें साफ दिखाई दे रहे हैं,
बिल्कुल बिल्कुल, उनके चेहरे भी स्पष्ट रूप से दिख रहे हैं, स्पष्ट रूप से दिख रहे हैं।
स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहे हैं। क्या पारस जी भी उसमें हैं?
पारस जी अभी हमारे पारस जी पीछे से ऑफ सीन जो है उन्हीं के नेतृत्व में तो वो चल रहा है।
हम्म। अच्छा, और प्रिंस राज नहीं, प्रिंस राज जी की कित हम्म हम्म
भाई, किसी भी पार्टी का पदाधिकारी अगर मैं किसी के साथ भीतरघात करूंगा तो यह जिम्मेवारी तय पार्टी पे होती है, पार्टी के बड़े अधिकारियों पे होता है, बड़े नेताओं पे होता है।
बिल्कुल। हम्म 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 हम्म
तो निश्चित तौर पर हम तो बड़े नेताओं से ही ना कुछ बात कहेंगे, बिना उनके निर्देश का ऐसा तो कुछ संभव नहीं है।
हम्म बिल्कुल। हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
तो इस तरह के कृत्यों से बाज आएं,
बाज आना चाहिए और लगता है कि उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन चिराग पास स्वभाव का परिचय दे रहे हैं।
इससे बिल्कुल फर्क नहीं पड़ेगा, वो सिर्फ अपने स्वभाव का परिचय दे रहे हैं।
तो हमारे साथ लोजपा रामविलास के मुख्य प्रवक्ता राजेश भट्ट जी जुड़े हुए थे। देखिए, हाजीपुर में 20 मई को पांचवें चरण के तहत वोटिंग होनी है और उसके लिए पार्टी के तमाम नेता हाजीपुर में मौजूद हैं। और देखिए, अभी केवल वही सीट नहीं है, उसके अलावे चार अन्य सीट हैं, उस पर भी पूरी तरह से जो एनडीए है उसकी दावेदारी है। लेकिन ऐसे में अभी जो पशुपति कुमार पारस को लेकर जो खबर है वो कहीं ना कहीं एनडीए के लिए चिंता का विषय है और साथ ही साथ बीजेपी को भी सोचना पड़ेगा, सोचना चाहिए कि क्या सचमुच पशुपति पारस के खेमे को लेकर जो खबर निकलकर सामने आ रही है, कितनी सच्चाई, कितना दम और इसका असर बीजेपी और एनडीए पर कितना पड़ने वाला है। बने रहिएगा Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।